हलो फ्रेंज, रोबर्टी कियोसा की दुवारा लिखी पूस्तक 21 सदी का व्यावसाई को ओडियो बुक के रूप में अपलोड करने के लिए आप जैसे बहुत सारे दोस्तों के हिंदी ओडियो बुक यूट्यूब चैनल पर और मेरे इमेल एडर्स पर बहुत सारे प्रस्ताव मिल चुके है मुझे यह बताते हुए खुशी है कि मुझे यूट्यूब पर तीन चैनल मिले हैं जिन पर 21 सदी का व्यवसाई पुस्तक हिंदी ओडियो बुक के रूप में अपलोड की गई है इसके माध्यम से इस बेश कियमती बिजनस सिखाने वाली पुस्तक को सुईदा अनुसार सुन सकते हैं जिसमें पहला चैनल है Read to Earn दूसरा है Saygota और तीसरा है Knowledge Hub 77 ये तिनों लिंक्स डिस्क्रिप्शन बोक्स में दिये गए हैं आईए बात करते हैं कि 21 सदी का व्यवसाई पुस्तक मुखे रूप से किस बारे में है किस के लिए लिखे गई है और इससे आप क्या सीख सकते हैं 21 सदी के आते आते दुनिया भर के विविन अर्थव्यावस्ताओं में गंबीर मंदी के बादर मंडराने लगी है रोजगार के क्षेतर में बड़े पैमाने पर कमपनियों की छंटनी, शेर वाजारों में गिरावट और दिवालियेपन की खबरे सभी समाचार पत्रों में परमुक्ता से चबने लगी है लोग यह सोचने पर मजबूर होने लगे कि वित्य सोतंतरता एक मिथक मात्र है जबकि अर्थव्यावस्ताओं खुद डूबी हुई है तब वे खुद कैसे वित्य स्तिरता का अनुभव कर सकते हैं रोबर्टी कियोसा की द्वारा लिखित पुस्तक 21 सदी का व्यावसाय इस निरासाजनक विचार की सोच को खत्म करने के केंदर पर केंदरीत है यह पुस्तक बताती है कि यह खबर वास्त्विक रूप से बुरी नहीं बलकि अच्छी खबर है यह इस विश्वास पर लिखी गई है कि हर व्यक्ति अपनी स्थिती के लिए स्वयम खुद जिम्मेदार है उसे इस पर निर्वर नहीं होना चाहिए कि अर्थवेवस्ता में क्या हो रहा है क्योंकि धन निर्मान का इस बात से कोई लेना देना नहीं है इनसान को पैसे का गुलाम बनने की बजाए उसे उसका मालिक होना चाहिए अपने शोदकारियों के द्वारा रवट यह बताते हैं कि वित्य स्थिर्था और वास्त्विक धन को पाने के लिए हमें क्या-क्या कदम उठाने चाहिए यह पुस्तक उन लोगों के लिए अनुकूल है जो व्यावसाई में जाने के लिए तयार है उनके लिए इसमें आसान व्य प्रभावी व्यावसाईक मॉडल पर भी चर्चा की गई है 21 सदी में व्यापार वास्त्विक धन निर्मान में चरीत्र के महतों पर जोड़ देता है इसमें बताया गया है कि आए निर्मान के ख्षेत्रों के लिए व्यक्ति को अपना दृष्टिकोंड बदलने और सफल होने के लिए आउशक मूल भूत मुल्यों में बदलाओ करना होता है इस बारे में पुस्तक में चर्चा करने के साथ साथ उनकी चिंता भी की गई है मैं आप सभी दोस्तों मित्रों का धन्यवाद करना चाहूंगा जिनकी वज़े से मैं इस पुस्तक को पढ़ पाया और ओडियो बुक के रूप में सुन पाया इससे मुझे बिजनस शुरू करने के बारे में धेर सारी जानकारिया मिली है धन्यवाद हिंदी ओडियो बुक डोट कॉम आपका दिन शुब हो